आज आपको दिखाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट, पॉइंट ओव सेल, सौफटर, रेस्टोरेंट, बिलिंग सौफटर किसी भी बिजनस में हैं, आप पागिस्तान में हैं, कोई भी बिजनस रेस्टोरेंट का चला रहे हैं बादा आपको अक्सर उकाद food panda से लोग काम करते हैं और food panda की sales को manage करना food panda के हिसाब को manage करना food panda की लेजर को manage करना पूर मुश्किल होता है तो आज हमने ये restaurant software में इत feature add क्या है जो आप food panda के ledger भी maintain कर सकते हैं और food panda की sales भी maintain कर सकते हैं आइए आपको demo दिखा दें पहले तो आपको पता हुए रेश्टोंटेंट का पूरा मैन्यू आपक उसमें आड्ड कर सकते हैं आपको आप बार्बीक्यू में डील करनें कटा-कट है टंदूर है चाहिक एड़ीर है अब मैं आड्ड करता हूं for यहां पर मैंने प्राइस डाल दी कि भाई 900 केजी है इसको मैंने कर दिया शेफ अब मैं आता हूं न्यू कस्टमर में यहां मैं फूट पंडा का एक अकाउन ओपन कर देता हूं लुट पंडा के नामसे इसके लाव मैं यहां पे शार अपना इसका रिकॉर्ट डाल लेता हूं io फूलियोधि अप्डela को खूट अल्गिन यहां पर जैसितने पेगहों अब जायद सी बाद है, Foodpanda आपको फूरी पैसे देता नहीं है, तो आप रिसीव में जो है, जो है, वो जीरो ही डालेंगे, रिसीव में कुछ भी नी डालेंगे, इसको हमने सिंप्ली कैश बिल कर दिया, ठीके, कैश बिल करेंगे, यह आपको बिल प्रेंट हो जाएगा, क्य क्योंकि मेरा thermal printer connected नहीं है, तो इसमें जो है, हमारे पास बिल आ नहीं रहा है, मैं आपको डाइडिक लेजर दिखाता हूँ, बाब को देखने हैं, पूरे महीने में, पूरे साल में, Foodpanda का क्या हिसाब है, आपको कितने पैसे लेने, आप रिपोर्स में आ गए, व्यू अका इसे लेके, 30 तारिक तक का इसाफ दिखना है, कि Foodpanda में कितना अपसे लिया हुआ है, सारा data आ जागा, उसको आप प्रिंट करेंगे, तो ये लेजर की सूरत में पूरा प्रिंट हो जाएगा, अब for example, Foodpanda आपको payment दे रहा है, तो वो आप कैसे receive करेंगे, वो ऐसे receive करेंगे sales में आप आगे, cash receive, यहाँ पर आपने बता दिया, cash in hand में पैसे आ रहे है, कौन दे रहा है आपको, Foodpanda दे रहा है, आप मैं कर दिया भई, received, और यहाँ पर आपने कर दिया, इसको मैंने कर दिया, save, अब जब मैं अपना ledger देखूंगा, तो मैंना ledger automatic update हो जाएगा, Foodpanda का मैंने display किया, अब यह देखें, यारा सो थे, यारा सो मिलके मुझे balance दीर हो गया, इस तरीके थे आप अपना foodpanda का ledger maintain कर सकते है, साथ अपनी sales manage कर सकते है, restaurant में आपको पता दिलता रहेगा, कौन कौन सा आपका item sale हुआ है, category wise देखना है, total level or closing report चाहिए, कड़ाई कितनी sale ह हुआ है, drinks कितने sale हुआ है, desert कितना sale हुआ है, पूरा आपका ये menu आगया, इसके साथ साथ अगर आपको dining चलाने, table system चलाने है, वो भी चला सकते है, अब table number one पे कोई order punch हो रहा है, फॉर्दे में chicken कड़ाई, mutton कड़ाई, अब मुझे kitchen में जो है, वो print send करना है, मैंने print kitchen किय तो ये हमारा token print हो गया, इसके साथ साथ आप देख सकते हैं, यहाँ पर waiter का option है, वेटर का option है, ये print हमारा hold हो गया, table hold हो गया, अब इसके साथ मुझे अगर कोई और चीज कस्टमर बीच में कोई और चीज लगती है, table पर continue लगाता जाए होगा, last में इसको मैं pay bill कर दूँ जैसे ही मैं इसको cash bill किया, इमेरा table वापिस दीरो हो गया, यह हमारी dashboard पर sales आ रही है, अपितर हमारी 2200 की sales होई है, जैसे हमारी sales बढ़ती जाएंगी हमारा dashboard अपडेट उतर जाएगा, यह पूरा हमारा restaurant का software है, जो food panda से link क्या होए हमें, तो फिर है ने सबस प्रोडिक्ट, अगर आपको हमारा software पसंद आए, description में हमारा number लिखा हो है, आज यह हमसे राप्ता कीजिए, राप्ता करने के लिए हमें call कीजिए, WhatsApp कीजिए, thank you so much, assalamualikum